हलो दोस्तों आप सब का वैलकम है मेरे नए व्लॉग में तो फ्रेंड क्या आप भी आप में से भी कोई निव मॉम है तो मैंसे कमेंट करकर जुरू बताईएगा मैं आपको बतादू मेरी दो बेटियां है एक है इस एर्स की और ये है अभी टू अन्स की तो बस मैं यहां सुलाने की कोईसिस कर रही हूँ लगी हूँ सुलाने के लिए अभी रात के 11 बज़ रहे हैं और आपको जो नए मौम है जिनके छोटे बच्चे उनको तो पता ही होगा कि बच्चे को सुलाना में बहुत टाइम लगता है तो मैं भी यहां बहुत जादा स्ट ट्वाइमें के पास रख देती है उसका में कीचन में आ जाती हूँ क्लीनिंग करने के लिए मैं गैस बैस साफ करूंगी और जो बरतन थोड़े बहुत हैं वह सिंक में डाल दूंगी सुबह मौर्निंग में क्लीन होगा जब अक्का आएंगी तो हमारे साउथ में जो हाउस 11 सारे 11 सोई थी और इसके बाद 2 बज़े से जगी है तो मैं पहले तो लिटा के ही सुलाने के को सिसकी बटी नहीं सोई उसके बाद फिर मैं इसको लेके घूमी बहुत देर तक गोदी में लेके बैठी रही यह देखिए आप लेके बैठी थी बैठना नहीं था फिर इसको रूटीन हो जाता है हम नए मॉम का तो रात में पता नहीं कितनी बार जगना होता है तो यह देखिए उसके बाद यह यहां टाइम हो रहा है 5.45 छे बजने वाले हैं और फिर जग गई थी मतलब सारे 5 बस से जगी थी तो फिर मुझे सुलाते सुलाते उसको सारे साथ ऐसे ह हो गया होता है एक घंटे तो लगी जाते हैं सुलाने कभी-कभी ऐसा होता है ना कि 3-4 गंटे वो नहीं सोती है अगर उठ जाती है तो और बस नेक्स डे का मॉर्नी का टाइम है मैंने ब्रश रस किया उसके बाद मैंने चाय रग दी बनने के लिए और उसके साथ ही मैंने र पाते हैं कि एक बार सोए तो सीधे सूबह ही उठे जो नियू मॉम है उनको रात में पता ने कितने बाहर उठना पड़ता है तो मेरे साथ भी होता है तो इसके बाद यह थोड़ा सा गोवी में काट रहे हूं कल बनेगा लंच में इसलिए मैं पहले ही काट कर रख ले रहे ह और अब मैं उसको जगाऊंगी अभी बज़े रहे हैं दस बज़े के असपास तो वो ना कितने साथ सारे साथ बज़े सोई थी और उसके बाद अब दस बज़े तो मैं उसको उठाऊंगी और यह मिलेट का नूडल से जो कि मैं आज बनाने वाले है तो यह देखिए अभी मैं जाओंगे लन्श करने और यह की तो हिए आज का मेरा लंज तो सहले मं करते हैं क्योंका मुझे बहुत भूख लग रहे है जो किन्यूं मां मैं गारिनिट्री के शांद बता रहे हैं पहुत भूख लगती होगी मुझे तो भूब भूख लगती है तो जो भी चैनल here लाइक शन सब्सक्राइब करेगा प्लीज